नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news for nation. Rajad supremo Lalu Prasad Yadav की बेटी rohini acharya लगातार सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव रहती हैं। rohini acharya एक मौका नहीं छोड़ती हैं मुख्यमंत्री Nitish Kumar और एन डी ए सरकार पर हमलावर होने के लिए। वहीं अब rohini acharya ने एक बार फिर से अपने ट्वीट से तहलका मचा दिया है। bihar में एन डी ए की नई सरकार बन गई है और नई सरकार बनने के साथ साथ rohini acharya लगातार सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक्टिव होते हुए भी नजर आ रही हैं। एक बार फिर से rohini acharya ने ट्वीट किया है और tejashwi yadav के कामों को गिनाया है। rohini acharya क्या कुछ ट्वीट की हैं, हम आपको अपने स्क्रीन पर वो सारे ट्वीट्स एक एक करके दिखाएंगे। सबसे पहले वो करती हैं, ऐतिहासिक काम bihar में तेजस्वी के सत्रह महीने के कार्यक्रम में हुआ है और एक वीडियो भी वो शेयर करती हैं। उसके बाद लिखती हैं, जिनकी महफिल सस्ती थी बालिका गृह के प्रांगण में, उनको क्या मन लगेगा समाजवाद के आंगन में। फिर rohini acharya लिखती हैं, जब भी आईने में खुद की तस्वीर देखोगे तेजस्वी के विकास की लंबी लकीर देखोगे। खोलोगे उसी दिन पगड़ी जब गिरगिट कुमार के मौकों पर पाकर मारेंगे लंगड़ी। एक तरफ जहां rohini acharya ने Samrat Choudhary, मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधा है, डायरेक्टली वे में नहीं इनडायरेक्टली वे में rohini acharya ने सब कुछ कह डाला है अपने इस ट्वीट से। आपको बता दें कि विधानसभा का बजट सत्र चल रहा था, बारह फरवरी को इसकी शुरुआत होती है फ्लोर टेस्ट से। फ्लोर टेस्ट में नई सरकार, एन डी ए की सरकार विश्वास मत हासिल करती है और उसके बाद bihar में नई सरकार को लेकर लगातार बयानबाजी विपक्ष की तरफ से सुनने में भी आपको मिल रहा होगा। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि बजट सत्र जो है वो कल यानी कि तेरह फरवरी को पेश किया गया। बजट सत्र में bihar की नई सरकार यानी कि एन डी ए की सरकार, bihar के डिप्टी सी एम Samrat Choudhary ने बजट पेश किया है और अब rohini acharya ने नई सरकार पर निशाना साधा है अपने एक्स हैंडल अकाउंट से। rohini acharya लिखती हैं कि पगड़ी आप तब खोलोगे जब पलटू चाचा को आप लंगड़ी मारोगे। साथ ही साथ उन्होंने ये भी लिखा है कि समाजवाद की बात कौन कह रहे हैं जिनका प्रांगण जो है, समाजवाद की बात आप क्या करोगे जिनकी महफिल बालिका गृह के प्रांगण में सजा करती थी। आपको बताते चले कि पहली बार ऐसा नहीं हुआ है कि rohini acharya ने इस तरह के ट्वीट किए हैं। इससे पहले भी rohini acharya कई बार ट्वीट कर चुकी हैं। tejashwi yadav यानी जब महागठबंधन की सरकार bihar में गिरी थी तो rohini acharya ही वो पहली ऐसी शख्स थी जो लालू परिवार से ट्वीट करती हैं और Nitish Kumar पर निशाना साधती हैं। उसके बाद उनके ट्वीट्स को डिलीट करवा दिया जाता है और उनके ट्वीट के अगले दिन ही bihar में खेला हो जाता है महागठबंधन की सरकार।
में एक तरफ जहां पक्ष और विपक्ष अपनी बातों को रख रहे हैं, आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है, वहीं दूसरी तरफ rohini acharya जो सिंगापुर में रहती हैं, rohini acharya वही हैं जो लालू प्रसाद यादव को किडनी दी थी। किडनी ट्रांसप्लांट के दौरान rohini acharya लालू प्रसाद यादव के साथ लगातार मौजूद रही थी और उसके बाद राजनीति में भी वो काफी ज्यादा सक्रिय नजर आ रही हैं। आए दिन bihar में जो भी होता है, bihar में कोई भी बात अगर निकलती है तो rohini acharya उस पर ट्वीट करती हैं। और विधानसभा का बजट सत्र चल रहा है और इस पर भी rohini acharya ने ट्वीट किया है और ट्वीट करके tejashwi yadav की कामयाबी को गिनाया है, tejashwi yadav के कामों को गिनाया है। आपका क्या कुछ कहना है rohini acharya के ये सारे ट्वीट्स को लेकर, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।